तो शादी से हो चुके हैं हम फ्री अभी तो कणक लगाने का जो सीज़न है वो हो चुका है शुरू। तो ये देखिए मेरे पीछे आप जैसे कि देख रहे हैं खेतों में खाद जो है वो हमने फेंक दी है। अगर बेसिकली बोला जाए तो भैंस का गोबर या गाय का गोबर जो है वो हमने चारों तरफ़ फैला लिया। ये कणक के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है तो इसलिए इसको सबसे पहले बिछाया जाता है खेतों में, उसके बाद इसके ऊपर फेंकी जाती है कणक। उसका मैं प्रोसीजर बताऊँगा। सो फ़िलहाल कणक में ज़्यादा पानी लगता नहीं है, हल्की हल्की जो है वो खेत जो है वो गीले होने चाहिए, उससे काम चल जाता है कणक का। चावलों के लिए थोड़ा सा जो पानी है वो ज़्यादा लगता है। और पीछे ये धौलाधार का व्यू और ये मेरी मोम लगे हुए हैं। प्रोसीजर आपको मैं दिखा देता हूँ अभी। ये है यूरिया मैल, कुछ ब्राउन कलर की। तो अभी फैलाई जा रही है, ये देखिए कुछ कणक जो है वो अभी फेंकी जा रही है, मतलब चारों तरफ़ फैलाई जा रही है ये देखिए खेतों में। उसके बाद फिर यूको खाद को फेंकेंगे इसको। ये देखिए आपको दिखा देता हूँ छोटे छोटे, ये देखिए कनक के दाने, और इसको चारों तरफ फैलाएंगे। उसके बाद इसके ऊपर फेरेंगे ट्रैक्टर, उसका प्रोसीजर भी दिखाएंगे फ़िलहाल शाम को। ये और धौलाधार का व्यू देखिए, और ये मेरी मोम लगे हुए हैं, मैं बना रहा हूँ वीडियो। अभी हो चुकी है शाम की शिफ्ट शुरू, तो लंच के बाद मैंने की थोड़ी देर रेस्ट। और ये आप देख सकते हैं बोरे जो हैं वो मेरे पापा भर गए थे मैल के। तो ये लगा है हमारा मैल, जिसको खाद भी बोलते हैं हम। और ये हमारी भैंसें और कट्टी, और ये कट्टू साथ में ही सोया हुआ है, ये देखिए। अभी इनको लेके जाना है बोरों को खेतों में, और वहाँ पे इनको फैलाएंगे, वो भी दिखाते हैं। चलते हैं ऐसे जल्दी से वहाँ। सो यहाँ से हो रही है इनकी लोडिंग, और वो खड़ी है मेरी स्कूटरी, वहाँ तक लेके जाना, उसके बाद फिर सीधा खेतों में।
सो ये मैंने रख लिया कंधे पे एक बोरी को, सो स्कूटरी पे रखते हैं इसको और चलते हैं फिर खेतों में। तो मैंने तीन बोरे जो है वो मैंने स्कूटरी पे रखे हैं, लोड किए हैं, एक आगे दो पीछे। सो चल दिया मैं अपने रास्ते से सीधा खेतों में, और ये कुछ ठंडी ठंडी हवा के साथ मैं पहुंचा अपने खेतों में। आपको अभी सीधा मिलता हूँ खेतों में।
तो ये है हमारा छोटा ट्रैक्टर स्कूटरी, जिस पे मैं अभी खाद को लेके आया हूँ, मैल को भी बोल सकते हो। तो ये पापा लगे हुए हैं ट्रैक्टर के साथ, देखिए कुछ इस तरह से।
मैंने उठाया स्कूटरी से बोरा और इसको अभी रखना है मैंने खेत में, और इसको चारों तरफ फैलाना है। मतलब मेरा काम जो है सिर्फ इसको रखना है। मोम आएंगे और चारों तरफ जो है वो खाद को फैलाएंगे। बेसिकली अगर बोला जाए तो भैंस के गोबर को। सो अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे मिट्टी में, उसके बाद इस पर फेंकेंगे कणक और फिर यूको जो मैंने आपको बताया था, खाद, यूको खाद जो मैंने बताई थी ब्राउन कलर की वो। सो फ़िलहाल अभी मैं जल्दी से फेंकता हूँ मैल को, उसके बाद फिर चलते हैं घर, क्योंकि शाम हो चुकी है, पौने पाँच के करीब हो चुका है। सो आज हमने जो है वो छः खेत जो है वो लगाए कणक के, बाकी के जो बचे हैं वो हम लगाएंगे कल। सो बोरा को बोरे बोरी जो है वो मैंने कर दी है खाली।
अब इसको करते हैं अच्छे से फोल्ड, फिर चलते हैं हम घर। तो पापा भी हो चुके हैं फ्री, तो अभी ट्रैक्टर पे लगाई मैंने टायर और पापा करेंगे ट्रैक्टर को स्टार्ट। अभी लेके चलेंगे इसको हम पास वाले जो हमारे रिश्तेदार हैं उनके घर रखेंगे, सुबह फिर आएंगे, इसलिए हम इसको घर नहीं लेके जा रहे ट्रैक्टर को। तो पापा ने कर दिया ट्रैक्टर स्टार्ट। अभी चलते हैं और इस ट्रैक्टर को लगाते हैं और मिलते हैं फिर सीधा आपको घर। तो मैं घर पहुंचा, ये है हमारे गांव की एक काफ़ी बड़ी दुकान जहां से मैं लूँगा अंडे। आज ऑमलेट भुर्जी बनाई जाएगी। So thank you.